राजस्थान में विधानसभा चुनाव को लेकर 25 नवंबर को वोटिंग होने वाली है। ज्यादातर ओपिनियन पोल में कांग्रेस पार्टी की हार दिख रही है। अगर यही नतीजे सामने आते हैं तो राजस्थान में वह परिपाटी जिंदा रहेगी, जिसमें हर पाँच साल के बाद सरकार बदलती है। एनडीटीवी के ताजा ओपिनियन पोल में राजस्थान के लोगों से कई सवाल पूछे गए हैं। उनसे उनकी राय मांगी गई थी। सीएम पद को लेकर Ashok Gehlot, Vasundhara Raje, Sachin Pilot सहित केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत जैसे नेताओं के बारे में लोगों की राय सामने आई है। अक्टूबर के 24 से 31 तक राजस्थान के 200 विधानसभा क्षेत्रों में 3000 से अधिक लोगों ने अपनी राय रखी है। सत्तारूढ़ कांग्रेस को कुछ मुद्दों पर बढ़त भी मिली है। स्कूल और अस्पताल को लेकर राजस्थान की जनता Ashok Gehlot के कामकाज से खुश है। नहीं, बढ़ते भ्रष्टाचार, महँगाई और बेरोजगारी से जनता परेशान है। 43 प्रतिशत मतदाताओं का कहना है कि वे गहलोत सरकार से पूरी तरह संतुष्ट हैं। 28 प्रतिशत लोग कुछ हद तक संतुष्ट हैं। केवल 10 प्रतिशत लोगों ने ही कुछ हद तक असंतुष्ट कहा है। वहीं 14 प्रतिशत लोग सत्तारूढ़ दल से पूरी तरह से असंतुष्ट हैं। बीजेपी को मोदी फैक्टर का फायदा, मोदी फैक्टर की वजह से भाजपा को राजस्थान में लाभ मिलता दिख रहा है। सर्वे में शामिल लोगों को पीएम मोदी और सीएम गहलोत में से किसी एक को चुनने के लिए कहा गया तो पीएम मोदी ने गहलोत को मात दे दी। सैंतीस प्रतिशत लोग पीएम मोदी को पसंद करते हैं, वहीं बत्तीस प्रतिशत लोगों को गहलोत पसंद हैं, बीस प्रतिशत लोगों ने दोनों को ही पसंद किया है। राजस्थान का सीएम कौन? राजस्थान की जनता से जब पूछा गया कि आप मुख्यमंत्री के तौर पर किसे देखते हैं तो 27 प्रतिशत लोगों ने Ashok Gehlot को अपना पसंद बताया। वहीं भाजपा की Vasundhara Raje को 14 प्रतिशत लोगों का ही साथ मिला है। Sachin Pilot लाख दावा कर लें, लेकिन सर्वे के नतीजे यही बताते हैं कि गहलोत के सामने उनकी लोकप्रियता अभी काफी कमजोर है। उन्हें सिर्फ 9 प्रतिशत लोगों ने पसंद किया है। बीजेपी में वसुंधरा का ही राज। अगर सिर्फ बीजेपी नेताओं के बारे में पूछा गया तो 27 प्रतिशत लोगों ने वसुंधरा को अपना पसंदीदा उम्मीदवार बताया। इस रेस में केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत 6 प्रतिशत मतों के साथ तीसरे नंबर हैं। उनसे अधिक लोकप्रियता भाजपा नेता बालक नाथ की है, जिन्हें 13 प्रतिशत लोगों ने पसंद किया है। राजस्थान का राज बदलने के लिए भाजपा ने रणनीति बदली है। पहली बार यहां बिना किसी स्थानीय चेहरे के चुनाव लड़ने जा रही है। चुनाव के केंद्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे को रखा गया है, जबकि प्रदेश में 25 साल से एक बार कांग्रेस और एक बार भाजपा की सरकार बनाने का रिवाज चल रहा है। मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने अपना राज कायम रखने और इस रिवाज को बदलने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दी है।
उनकी कोशिश है कि इस बार हर हाल में अपनी योजनाओं के दम पर सरकार रिपीट करा लेंगे, लेकिन उन्हें इस बार न तो राहुल गांधी का साथ मिल रहा है और न ही युवा नेता Sachin Pilot की सक्रियता है। ऐसे में चुनाव में राज और रिवाज बदलने के बीच दिलचस्प संघर्ष देखने को मिल रहा है। कांग्रेस विधायकों से नाराजगी जयपुर के गांधी नगर रेलवे स्टेशन के बाहर निकलते ही होर्डिंग सियासी तस्वीर दिखाने लगते हैं। कांग्रेस के हर होर्डिंग में केवल पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा और सीएम Ashok Gehlot के चेहरे को हाईलाइट किया गया है, जिस पर लिखा है, काम किया दिल से, कांग्रेस फिर से, जबकि भाजपा के होर्डिंग के बीच में पीएम मोदी का राजस्थानी साफा पहने तस्वीर। उनके एक ओर Vasundhara Raje राजेंद्र राठौर तो दूसरी ओर जेपी नड्डा और प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी का चेहरा है। इस पर लिखा है, खुशहाल राजस्थान बनाएंगे, भाजपा को लाएंगे। इन होर्डिंग को देखने को बाद उबर चालक बिजेंद्र सिंह से पूछा, इस बार किसकी सरकार आ रही है? इस पर बिजेंद्र सिंह ने कहा, कुछ ज्यादा पता ही नहीं चल रहा है। सीएम Ashok Gehlot साहब की बहुत सारी योजनाओं से लोगों को फायदा भी मिल रहा है, लेकिन विधायकों से बहुत नाराजगी है। बस अपना और अपने लोगों का काम कर रहे थे, मिनी सीएम बने हुए थे। मालवीय नगर इलाके मने बत्रा मेडिकल स्टोर चलाने वाले रवि बत्रा कहते हैं कि पहले गहलोत की मुफ्त योजनाओं की चर्चा हो रही थी, लेकिन अब माहौल बदल गया है। पार्टी ने दूसरी सूची में वसुंधरा समर्थकों को टिकट देकर बड़ा मैसेज दे दिया है। इससे टकराव वाली स्थिति खत्म होती नजर आ रही है।